ये है cute bodyguard part 12। Episode के स्टार्टिंग में जिंगजिंग की मदर जिंगजिंग के फादर से बोलती है कि मुझे नहीं लगता कि मिस्टर गु के ग्रैंडफादर हमारे जिंगजिंग को पसंद करते हैं और उन दोनों के फैमिली बैकग्राउंड्स बिल्कुल अलग है, तो मुझे लगता है कि अगर जिंगजिंग ने मिस्टर गु से शादी कर ली तो उसे बहुत सारी प्रॉब्लम्स होगी। फिर वहाँ पर मिस बाई आ जाती है, वो बोलती है कि मैं मिस्टर गु के लिए कुछ मेडिसिन्स लाई हूँ क्योंकि वो बीमार है, पर मिस्टर गु सो रहा था इसलिए मिस बाई उसे डिस्टर्ब नहीं करती है और फिर वो बोलती है कि वो जिंगजिंग से बात करना चाहती है। उसके बाद मिस बाई जिंगजिंग को बहुत सारे मेडिसिन्स देकर बोलती है कि ये सब मिस्टर गु को दे देना क्योंकि तुम्हारे घर का खाना बहुत ही ऑयली है, क्योंकि ये सब मिस्टर गु के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, ये सब मिस्टर गु के हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। फिर वो ये भी बोलती है कि मिस्टर गु के ग्रैंडफादर और मुझे पता है कि मिस्टर गु तुम्हें पसंद करते हैं और तुम दोनों के फैमिली बैकग्राउंड्स बिल्कुल अलग है, तुम एक सिंपल लड़की हो तो तुम्हें एक सिंपल लाइफ ही जीना चाहिए। फिर मिस बाई वहाँ से चली जाती है। उसके बाद जिंगजिंग की मदर भी उससे बोलती है कि हमें भी लगता है कि मिस्टर गु तुम्हारे लिए ठीक नहीं है। फिर जिंगजिंग बोलती है कि आप चिंता मत करो, मैं और मिस्टर गु कोई भी रिलेशनशिप में नहीं है। जिंगजिंग मिस्टर गु के पास जाकर भी बोल देती है कि हम दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है, तो हम दोनों के बीच सिर्फ प्रोफेशनल रिलेशन ही रहना चाहिए और हम दोनों की दुनिया बिल्कुल अलग है। उसके बाद जिंगजिंग मिस्टर गु के साथ बिताए हुए सभी पलों को याद कर रही थी और वो बहुत ही उदास थी। फिर वो रो रही थी। उसके बाद जिंगजिंग मिस्टर गु के ऊपर गुस्सा हो जाती है क्योंकि मिस्टर गु ने उसे अपना बैंक अकाउंट और पासवर्ड सेंड करी थी। मिस्टर गु बोलता है कि तुमने ही तो कहा था कि हम दोनों की दुनिया अलग है, तो इसलिए मैंने तुम्हें अपना बैंक अकाउंट दे दिया है ताकि तुम मेरे पैसे यूज़ कर सको। जिंगजिंग बोलती है कि मेरा मतलब ये नहीं था। फिर वो गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है। अब मिस्टर गु आइमी से पूछता है कि जिंगजिंग क्यों गुस्सा हो गई। आइमी उसे समझाती है कि पैसे देकर तुमने उसे इंसल्ट किया है। मिस्टर गु बोलता है कि मेरा तो ये इंटेंशन ही नहीं था, मैं तो सिर्फ उसे हेल्प करना चाहता था। उसके बाद वो अपने आसपास को अच्छी तरह से देखता है। फिर मिस चेन उसे देखकर उसे एक जूस ऑफ़र करती है क्योंकि जिंगजिंग ने उससे कहा था कि मिस्टर गु बीमार है। फिर मिस चेन बोलती है कि आजकल उसके बिजनेस कुछ अच्छा नहीं है और उसे ऑनलाइन कुछ भी समझ में नहीं आता कि कैसे डिलीवरी करते हैं।
फिर मिस्टर गु बोलता है कि मैं आपकी हेल्प कर दूंगा। उसके बाद येती पार्लर में आकर जिंगजिंग के मदर को बोलता है कि हमारी कंपनी ने आपके पार्लर के वीआईपी कार्ड्स खरीद लिया है। ये सुनकर जिंगजिंग की मदर बहुत खुश हो जाती है। अब जिंगजिंग और जिंगजिंग के फादर को देखकर एक ओल्ड लेडी बोलती है कि आप मिस्टर गु को थैंक यू बोल देना, क्योंकि उन्होंने हमें ये हेडफोन्स दिया है ताकि हम किसी को डिस्टर्ब ना करके प्रैक्टिस कर सकें। फिर मिस चेन आकर भी बोलती है कि प्लीज़ मिस्टर गु को थैंक यू बोल देना, क्योंकि उन्होंने मेरी बहुत हेल्प की है। अब घर लौटते ही मिस्टर गु जिंगजिंग के फादर को बोलता है कि मैंने आपके मार्शल आर्ट्स के क्लासेस को ऑनलाइन प्रमोट कर दिया है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स आपसे सीखना चाहते हैं। ये सुनकर जिंगजिंग के फादर भी बहुत खुश हो जाता है। उसके बाद मिस्टर गु बोलता है कि मुझे भी आपसे मार्शल आर्ट्स सीखना है। उसके बाद मिस्टर गु की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। अब मिस्टर गु बहुत ही हार्ड वर्किंग हो गया था और वो घर का सारा काम भी कर देता था। वो जिंगजिंग के लिए अपने आप को बदलने की कोशिश कर रहा था। डिनर के टाइम रात को उसका बनाया हुआ सूप खाकर सभी उसके तारीफ़ करते हैं। जिंगजिंग की मदर फिर बोलती है कि ऐसा लगता है कि मिस्टर गु हमारा ही लड़का है और मुझे लगता है कि मिस्टर गु सच में ही बहुत कोशिश कर रहा है तुम्हें मनाने के लिए। पर जिंगजिंग उनकी बातों को इग्नोर कर देती है। मिस्टर गु अपने ही चेयर में सो गया था। फिर जिंगजिंग एक ब्लैंकेट लेकर उसके बॉडी को कवर कर देती है। मिस्टर गु उठ जाता है। जिंगजिंग बोलती है कि तुम अपने आप को फोर्स क्यों कर रहे हो, तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। मिस्टर गु बोलता है कि मैं जो भी कर रहा हूँ मुझे अच्छा ही लग रहा है और मुझे अपने आप को चेंज करना है ताकि मैं तुम्हारे करीब आ सकूँ, और तुम्हारे पेरेंट्स ने भी मुझे एक चांस दे दिया है, तो तुम कब मुझे चांस दोगी। जिंगजिंग बोलती है कि मैंने अब तक डिसाइड नहीं किया है। ये बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। फिर मिस चेन भी जिंगजिंग को बोलती है कि मिस्टर गु कितना अच्छा है, वो हैंडसम है, रिच है और वो तुम्हारा ख्याल भी रखता है। फिर वहाँ पर गु कंपनी के एम्प्लॉयज़ आ जाते हैं। वो लोग बोलते हैं कि मिस्टर गु के ग्रैंडफादर आपसे मिलना चाहते हैं। फिर मिस्टर गु के ग्रैंडफादर जिंगजिंग से बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम गुरोंग को बोलो कि कंपनी ज्वाइन करे, और मैं जानता हूँ कि गुरोंग तुम्हारी बात ज़रूर सुनेगा क्योंकि वो तुम्हें पसंद करता है, और इसके बदले तुम मुझसे कुछ भी मांग सकती हो। जिंगजिंग बोलती है कि मैं ये सब नहीं कर सकती हूँ। मिस्टर गु के ग्रैंडफादर बोलता है कि तुम टाइम लो और फिर सोच के हमें बताओ। और ये वीडियो इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।